हेलो एवरीबॉडी, आज का हमारा टॉपिक है scalar triple product in terms of Cartesian coordinates. साथ ही हम प्रूव करेंगे कि scalar triple product जो होता है वो साइक्लिक रिलेशन को फॉलो करता है। That means अगर हम A dot B cross C कर लें, चाहे B dot C cross A कर लें, चाहे C dot A cross B कर लें, तीनों से रिजल्ट सेम आता है। तो ये हम प्रूव करने वाले हैं। इससे पिछले लेक्चर में हमने scalar triple product and vector triple product इसे हमने स्टडी किया था, ऑर्डिनरी triple product. तो आप उस वीडियो को भी ज़रूर देख लें, B.Sc की प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। तो आज की टॉपिक पे हम बात करते हैं scalar triple product. That means मान लिया A dot B cross C है, तो ये हमें फाइंड आउट करना है। तो उसके लिए हम वेक्टर ए को हम इसके कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स की फॉर्म में लिखेंगे। That means vector A is equal to है let A X I cap plus A Y J cap plus A Z K cap, यानी कि आई जे के कंपोनेंट्स हैं ये, A X A Y A Z. Similarly vector B के कंपोनेंट्स हैं B X B Y and B Z, तो B X I cap plus B Y J cap plus B Z K cap. और वेक्टर सी है हमारे पास में C X I cap plus C Y J cap plus C Z K cap. और अगर हम A dot B cross C निकालते हैं तो इसका मतलब यह है कि वेक्टर ए की हमें डॉट प्रोडक्ट करनी है बी क्रॉस सी में। बी क्रॉस सी कैसे निकालेंगे हम? वेक्टर ए की हमें डॉट प्रोडक्ट करनी है बी क्रॉस सी, दो वेक्टर्स का अगर हमें cross product करना होता है तो हम डिटर्मिनेंट निकालते हैं। तो डिटर्मिनेंट बी और सी का, तो आई जे के ये हम सबसे ऊपर की रो में लिखेंगे, नीचे इनके कोएफिशिएंट्स आ जाएंगे यानी B X B Y B Z, साथ ही साथ C X C Y C Z third row आ जाएगी। तो जब हम इस डिटर्मिनेंट को एक्सपेंड करते हैं, वेक्टर ए का भी फुल फॉर्म लिख लेते हैं ये वाली, तो वेक्टर ए में आ गया आपके पास में A X I cap plus A Y J cap plus A Z K cap. और जब हम इसे एक्सपेंड करते हैं डिटर्मिनेंट को, तो तब हम ये ध्यान रखते हैं कि पहले जो है हम आई कैप वाली रो को लेते हैं, रो को छोड़ देंगे, कॉलम को छोड़ देंगे। इस रो और कॉलम को छोड़ने के बाद में डायगोनली मल्टीप्लाई कर लेंगे बी वाई की सी जेड में, बी जेड की सी वाई में, और बीच में माइनस का साइन लगा देंगे। तो आई कैप बाहर लिखेंगे बी वाई की सी जेड में, B Y C Z minus B Z की सी वाई में। बीच में जब सेकंड टर्म आता है तो वो माइनस के साथ आता है, माइनस का जे कैप। इस वाली रो और कॉलम को छोड़ देंगे तो हमारे पास में क्या बचेगा, बी एक्स की सी जेड में और बी जेड की सी एक्स में। तो B X C Z minus B Z C X. और अगला टर्म देखेंगे के कैप, तो इस रो और कॉलम को छोड़ेंगे बी एक्स की सी वाई में, बी वाई की सी एक्स में, तो प्लस के कैप।
B X C Y minus B Y C X. तो अब अगर हम डॉट प्रोडक्ट करते हैं तो हमें कुछ रूल्स को फॉलो करना होता है, जैसे कि I cap dot I cap कितना होता है one, J cap dot J cap कितना होता है one, and K cap dot K cap भी कितना होता है वन। लेकिन अगर हम आई की जे में डॉट प्रोडक्ट करते हैं, आई की जे में तो जीरो आता है, आई की के में भी जीरो आता है, जे की के में जीरो आता है, जे की आई में जीरो आता है या के की आई में जीरो आता है, यानी डिफरेंट टाइप में अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो जीरो आता है और सेम टाइप का वन आता है। तो इसीलिए हम ए एक्स की सिर्फ इसी में मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि I cap dot I cap one हो जाएगा, जे कैप वाला जे कैप के साथ में वन हो जाएगा, तो ए वाई की हम सेकंड टर्म में करेंगे और ए जेड की हम थर्ड टर्म में करेंगे, क्योंकि यहाँ पे डॉट प्रोडक्ट हमें करना है। तो हमारे पास में आ जाएगा ए एक्स ब्रैकेट में B Y C Z minus B Z C Y, बीच में माइनस का साइन है, J cap dot J cap one हो गया, ए वाई की यहाँ पे मल्टीप्लाई होगी तो A Y B X C Z minus B Z C X, A Z की इस वाले टर्म में होगी क्योंकि K cap dot K cap one हो जाएगा, तो प्लस में आ जाएगा A Z B X C Y minus B Y C X. अब आप ये देखो, ये बिल्कुल डिटर्मिनेंट बन रहा है, और वो भी किसका, जैसे यहाँ आई जे के है फर्स्ट रो, उसकी जगह पे फर्स्ट रो में आ जाएगा A X A Y A Z. बाकी के तो वैसे के वैसे ही टर्म्स हैं, जैसे यहाँ से एक्सपेंड करके आए हैं बिल्कुल वैसे ही टर्म्स यहाँ पर आ रहे हैं ब्रैकेट के अंदर। तो इसका मतलब ये डिटर्मिनेंट बन रहा है ए बी और सी के cartesian components का। That means इसे हम लिख सकते हैं ए एक्स फर्स्ट रो में A X A Y A Z, और सेकंड रो में ये B Y B X B Y और बी जेड, तो B X B Y B Z. इसी तरह से थर्ड रो में जिस तरीके से हमने यहाँ से एक्सपेंड किया था, भाई जब हम आई कैप वाला टर्म देखते थे तो बी वाई सी जेड आता था, इसी तरीके से ए एक्स वाले के साथ में क्या आ रहा है, बी वाई सी जेड आ रहा है, यानी कि ये बिल्कुल इसी तरीके से आ रहा है। यहाँ पे B X B Y B Z ही लिखा जाएगा और यहाँ C X C Y C Z ही लिखा जाएगा थर्ड रो में। तो ये हमने लिख दिया है। तो इस तरीके से ये आ गया तुम्हारे पास में डिटर्मिनेंट की फॉर्म आ गई। ट्रिपल प्रोडक्ट को हमने डिटर्मिनेंट की फॉर्म में लिखेंगे तो इस तरीके से उसके कंपोनेंट्स की फॉर्म में, cartesian components की फॉर्म में लिख सकते हैं। तो ये हमने एक चीज़ प्रूव की है in terms of Cartesian components. अब हमें इसके cyclic order को प्रूव करना है कि ये सारा का सारा सेम रहता है। तो इसे प्रूव करने के लिए आप ये देखो, कि अगर किसी डिटर्मिनेंट की रो एंड टू रोज को अगर हम इंटरचेंज कर दें तो माइनस का साइन आ जाता है। तो पहले हम A dot B cross C को एक बार दोबारा से यहाँ लिख लेते हैं। तो A dot B cross C is equal to आया था हमारे पास में A X A Y A Z B X B Y B Z C X C Y C Z और इसका डिटर्मिनेंट। तो इसी को हम लिख सकते हैं, माइनस का साइन लगा देंगे। इस वाली फर्स्ट रो को सेकंड की जगह लिख रहे हैं, सेकंड रो को फर्स्ट की जगह हम रिप्लेस कर रहे हैं। तो ये ऊपर आ जाएगा B X B Y B Z, ये फर्स्ट रो सेकंड की जगह पे आ गई A X A Y A Z और थर्ड रो वहीं की वहीं है C X C Y C Z. तो इसे हम लिख सकते हैं, क्योंकि एक बार हमने चेंज किया तो यहाँ माइनस का साइन आया, अब दोबारा हम सेकंड और थर्ड रो को इंटरचेंज कर रहे हैं तो दोबारा से माइनस का साइन आएगा और माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस। प्लस जब हो जाएगा तो यहाँ पे फर्स्ट रो तो वैसे के वैसे ही रहेगी, B X B Y B Z. Third row second की जगह पे आ गई है C X C Y C Z और सेकंड रो थर्ड की जगह पे पहुंच गई है A X A Y A Z. तो यहाँ पे हमने क्या किया है, इस डिटर्मिनेंट में पहले हमने फर्स्ट एंड सेकंड रो को इंटरचेंज किया है और बाद में उससे अगले स्टेप में हमने सेकंड एंड थर्ड रो को इंटरचेंज किया है। तो यहाँ पर ये आ गया बिल्कुल इसकी तरह, जैसे ये A dot B cross C है तो ये आ गया हमारे पास में B dot C cross A. भाई फर्स्ट रो जो है बी वाली है तो बी आ गया पहले में डॉट में, सेकंड रो सी वाली है तो सी, और थर्ड रो ए वाली है तो क्रॉस में ए। यानी कि हमने प्रूव कर दिया है कि vector A dot B cross C is equal to होता है, is equal to होता है B dot C cross A. इसी तरीके से अगर हम यहाँ पर इन दोनों रोज़ को चेंज करेंगे, फिर उससे अगली दोनों रोज़ को चेंज करेंगे, तो हम ये प्रूव कर सकते हैं कि ये आ जाएगा C dot A cross B, यानी कि एक cyclic order आ जाएगा। A B C, B C A, C A B लगातार चल रहे हैं, cyclic order में चल रहे हैं। तो ये हमने प्रूव कर दिया है कि जो vector triple scalar triple product होता है उसमें अगर हम cyclic order में चलें तो वो चेंज नहीं होता है, उसकी वैल्यू सेम आती है। और इसी को हम शॉर्ट में हम ऐसे भी लिख सकते हैं ए बी सी, लगातार हम लिख लेंगे और एक लार्ज ब्रैकेट लगा के लिख लेंगे। तो लार्ज ब्रैकेट लगाने का मतलब यह है कि ऑर्डर को आप cyclic order में चेंज कर सकते हो। तो ये scalar triple product है। अगले लेक्चर में हम vector triple product को हम एक्सपेंड करेंगे। उम्मीद है कि समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.